दोस्तों पत्री आज उन common problems में से एक है जो बढ़ती जा रही है और बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी अपना सिकार बना रही है लेकिन हर कोई सिर्फ ये बताता है कि पत्री होने पर क्या-क्या नहीं खाना चाहिए लेकिन ये कोई नहीं बताता कि वे कौन से foods हैं जिनक पालक में oxalate होता है और ये calcium को जमा करता है और फिर पत्री बनना start हो जाती है पालक खाएं लेकिन जादा नहीं और यहीं वज़य है कि पत्री के मरीजों को पालक ना खाने के सलाथ दी जाती है इसी तरह टमाटर में भी कावी मातरा में oxalate पाया जाता है और इसमें छोड जाने के लिए पार्चन धंतर को थोड़ी जादा मैनत करनी पड़ती है इसलिए इन्हें भी जादा ना खाएं चोकलेट के दिवानों के लिए एक बुरी ख़बर है कि चोकलेट में भी oxalate होता है इसलिए अगर चाते हैं कि आपको पत्री ना हो तो अपने दिल पर पत्थ चोकलेट से दूर ही रहें या फिर हफते में स्रफ एक ही बार चोकलेट खाएं अगला है सीफूड इनमें प्रोटीन के साथ साथ प्यूरी नाम का एक तर्ट्व भी पाए जाता है जो यूरिक एसीड के स्तर को बढ़ाता है और किड्नी सोंस को बनाता है इसलिए सीफूड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल ना भूलें धन्यवाद हुआ हुआ है